किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है कि भाषाओं का अनुवाद तो किया जा सकता है, परंतु भावनाओं का नहीं, इन्हें तो समझना ही पड़ता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक कुमार, आपका स्वागत करता हूं अपने आरजीएम यूट्यूब क्लासेज में। दोस्तों, जो आज का वीडियो है एक महत्वपूर्ण टॉपिक पे है। दोस्तों, वह टॉपिक है भारत के राष्ट्रीय प्रतीक। दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन एक आध दो क्वेश्चन पूछ ही दिए जाते हैं और दोस्तों हम इस टॉपिक में खास तौर पे उस टाइप के क्वेश्चन कराए हैं जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, आज का हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? तो बताइए दोस्तों, जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है उसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? हमारा ऑप्शन ए है पाँच अनुपात तीन, ऑप्शन बी है तीन अनुपात दो, ऑप्शन सी है तीन अनुपात चार और ऑप्शन डी है दो अनुपात तीन। तो बताइए दोस्तों, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो होता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के भारत के राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात कितना होता है? दोस्तों देखिए, आप यदि इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा तो आपको जो अभी पहला नंबर जो क्वेश्चन कराए हैं और एक क्वेश्चन, इसमें फर्क लग जाएगा, लेकिन सुनने से आपको शुरुआत में भी लगा होगा कि आखिर दोनों क्वेश्चन एक ही जैसा है, लेकिन नहीं दोस्तों, यहाँ पे देखिए आपको क्वेश्चन थोड़ा सा देखिए, यानी कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई, वहां पे जो हमारा पहला क्वेश्चन था वहां पे बोला था लंबाई और चौड़ाई, लेकिन यहाँ पे है चौड़ाई और लंबाई का अनुपात कितना होता है। दोस्तों यहीं पे अधिकतर स्टूडेंट कंफ्यूज कर जाते हैं। कुछ लोग यदि लंबाई और चौड़ाई का अनुपात पढ़ के गए हैं, यानी तीन अनुपात दो वहां पे ऑप्शन में सही मार देंगे, और ऑप्शन भी इस तरीका का दिया रहता है कि दोनों ऑप्शन रहेगा आपको, तीन अनुपात दो भी और दो अनुपात भी तीन भी। इसलिए दोस्तों आपको वहां पे क्वेश्चन को इस टाइप के जब क्वेश्चन होते हैं उसको अधिक फोकस करना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे चौड़ाई और लंबाई बोल देगा तो पहले यानी चौड़ाई बोल दिया, चौड़ाई और लंबाई का अनुपात पूछेगा तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा दो अनुपात तीन। और यदि यही अगर क्वेश्चन में यदि लंबाई और चौड़ाई यानी लंबाई पहले बोल देता तो दोस्तों यहाँ पे हो जाता तीन अनुपात दो। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग कैसा होता है? तो बताइए दोस्तों, जो भारत के राष्ट्रीय ध्वज होता है उसके बीच बना अशोक चक्र होता है। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो चुका है, अशोक चक्र के बीच जो उसका रंग कैसा होता है, यानी हमारा ऑप्शन ए है समुद्री नीला, ऑप्शन बी है गहरा नीला, ऑप्शन सी है काला होता है और ऑप्शन डी होता है हरा। तो बताइए दोस्तों, जो हमारे राष्ट्रीय ध्वज होता है उसमें अशोक चक्र होता है, उसका रंग कैसा होता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी जो अशोक चक्र का रंग जो होता है कैसा होता है दोस्तों, गहरा नीला होता है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कितनी तिलियां होती है? यानी जो हमारा अशोक चक्र है उसमें तिलियों की संख्या कितनी होती है? हमारा ऑप्शन ए है 20, ऑप्शन बी है 22, ऑप्शन सी है 23 और ऑप्शन डी है 24। तो बताइए दोस्तों कितना तिलिया होता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी भारत के जो राष्ट्रीय ध्वज के बीच में जो अशोक चक्र होता है उसमें तिलियों की संख्या 24 होती है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन निम्नलिखित में से किसने बनाया था? यानी जो राष्ट्रीय ध्वज है उसका डिजाइन किन्होंने बनाए थे? हमारा ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन सी है रविंद्रनाथ टैगोर और ऑप्शन डी है पिंगाली वेंकैया। तो बताइए दोस्तों, तो देखिए दोस्तों जो हमारा स्वतंत्र भारत के जो राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किए थे वो कौन किए थे दोस्तों? तो इसका हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, यानी जो पिंगाली वेंकैया थे उन्होंने ही हमारा राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किया था। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय गान क्या है? यानी हमारा जो भारत के राष्ट्रीय गान है वह क्या है? हमारा ऑप्शन ए है वंदे मातरम, ऑप्शन बी है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ऑप्शन सी है जनगणमन, ऑप्शन डी है हिंद देश का प्यारा झंडा। तो बताइए दोस्तों जो भारत के राष्ट्रीय गान क्या है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी जनगणमन जो है वह भारत के राष्ट्रीय गान है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय गान के रचयिता कौन है? यानी जो हमारा राष्ट्रीय गान है जनगणमन उसकी रचयिता कौन है? हमारा ऑप्शन ए है बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन बी है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी है सरोजनी नायडू और ऑप्शन डी है अरविंद घोष। तो बताइए दोस्तों जो हमारा जनगणमन है उसकी रचयिता कौन है? तो दोस्तों देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी रविंद्रनाथ टैगोर जो है उन्होंने ही राष्ट्रीय गान जन गण मन का रचयिता किया था, रचना किए थे। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गान जन गण मन सर्वप्रथम कब और कहाँ गया, गाया गया था? यानी जो हमारा जन गण मन है वह सबसे पहले कब और कहाँ पर गाया गया था? हमारा ऑप्शन ए है 1911 कोलकाता में, ऑप्शन बी है 1931 कोलकाता में, और ऑप्शन सी है 1931 दिल्ली में, और ऑप्शन डी है अठारह सौ छियानवे कोलकाता में। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले जन गण मन यानी राष्ट्रगान जो है हमारा 1911 के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था, यानी इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? बताइए दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? हमारा ऑप्शन ए है जनगण मन, ऑप्शन बी है हिंद देश का प्यारा झंडा, ऑप्शन सी है वंदे मातरम, ऑप्शन डी है सारे जहां से अच्छा। तो बताइए दोस्तों, तो दोस्तों देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी वंदे मातरम जो है वह भारत का राष्ट्रीय गीत है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय गीत की गायन की अवधि क्या है? देखिए दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार यह रिपीट कर चुका है क्वेश्चन दोस्तों। भारत के जो राष्ट्रीय गान का तो हम लोग जानते हैं कि उसका बावन सेकेंड होता है, लेकिन जो भारत के राष्ट्रीय गीत होता है उस गीत की गायन की अवधि क्या है, यानी कितने समय तक उसको गाया जा सकता है, टाइमिंग यानी क्या है। हमारा ऑप्शन ए है बावन सेकेंड, ऑप्शन बी है साठ सेकेंड, ऑप्शन सी है पैंसठ सेकेंड और ऑप्शन डी है नब्बे सेकेंड। तो देखिए दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी पैंसठ सेकेंड जो है भारत के राष्ट्रीय गीत की गायन अवधि होती है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ से लिया गया है, संकलित है? तो बताइए दोस्तों जो भारत का राष्ट्रीय गीत है वह किस ग्रंथ से लिया गया है? हमारा ऑप्शन ए है मुंडकोपनिषद, ऑप्शन बी है कठोपनिषद, ऑप्शन सी है आनंद मठ और ऑप्शन डी है भारत भारती। तो बताइए दोस्तों, तो दोस्तों जो भारत का राष्ट्रीय गीत है वह आनंद मठ जो है उससे लिया गया है, आनंद मठ एक ग्रंथ है उससे लिया गया है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय गीत के रचयिता कौन है? यानी भारत के राष्ट्रीय गान का तो हम लोग देख लिए हैं, लेकिन जो भारत के राष्ट्रीय गीत है उसका रचयिता कौन है? हमारा ऑप्शन ए है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन बी है बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन सी है सर मोहम्मद इकबाल, ऑप्शन डी है सरोजनी नायडू। तो बताइए दोस्तों, तो दोस्तों देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी जो भारत के राष्ट्रीय गीत के रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब गाया गया था? यानी यहाँ पे भी देखिए दोस्तों, जो भारत का राष्ट्रीय गीत है सबसे पहले कब गाया गया था? हमारा ऑप्शन ए है 1886, ऑप्शन बी है अठारह सौ छियानवे, ऑप्शन सी है 1906 और ऑप्शन डी है 1907 में। तो बताइए दोस्तों कब गाया गया था? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी अठारह सौ छियानवे ईस्वी में सबसे पहले भारत का राष्ट्रीय गीत गाया गया था। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, आकाशवाणी और दूरदर्शन के दैनिक कार्यक्रमों की शुरुआत किससे होती है? यानी आकाशवाणी और जो दूरदर्शन होते हैं उनका शुरुआती प्रसारण से पहले सबसे पहले किस चीज का प्रसारण किया जाता है? हमारा ऑप्शन ए है राष्ट्रगान से, ऑप्शन बी है राष्ट्रगीत से, ऑप्शन सी है संतूर वादन से और ऑप्शन डी है फिल्मी धुन से। तो बताइए दोस्तों किससे होती है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी जो होता है इसका आकाशवाणी और दूरदर्शन के दैनिक कार्यक्रमों की शुरुआत राष्ट्रगीत से होती है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, सारनाथ स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में लिया गया है? तो बताइए दोस्तों, जो ये तो जानते हैं हम हम लोग कि सारनाथ से लिया गया है और राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में लिया गया है? हमारा ऑप्शन ए है शीर्ष भाग, ऑप्शन बी है मध्य भाग, ऑप्शन सी है आधार भाग और ऑप्शन डी है पूरा भाग। तो बताइए दोस्तों कौन सा है जो सारनाथ स्थित जो राष्ट्रीय स्तंभ का वह कौन सा भाग जो है राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में लिया गया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी जो राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में उसका राष्ट्रीय स्तंभ का शीर्ष भाग को लिया गया है, यानी ऊपर वाले भाग को लिया गया है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों, अब हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में निम्नलिखित में से कौन सा पशु दृष्टिगत नहीं है? यानी जो भारत के राष्ट्रीय पशु है, सॉरी दोस्तों, जो राष्ट्रीय प्रतीक है उसमें कौन सा पशु नहीं है? जो हमारा ऑप्शन दिया हुआ है उसमें से कौन सा पशु उसमें नहीं है? हमारा ऑप्शन ए है सिंह, ऑप्शन बी है सांड, ऑप्शन सी है घोड़ा और ऑप्शन डी है हिरन। तो दोस्तों देखिए, इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी जो हिरन है वह हमारे राष्ट्रीय प्रतीक के चिन्ह में नहीं है, यानी इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों हिरन, यानी ऑप्शन नंबर डी देखिए हिरन इसका सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में कितने शेर दिखाई देते हैं? तो बताइए दोस्तों, जो भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह है उसमें कितना शेर दिखाई देते हैं? हमारा ऑप्शन ए है एक, ऑप्शन बी है दो, ऑप्शन सी है तीन और ऑप्शन डी है चार। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी जो भारत के राष्ट्रीय प्रतीक होते हैं उसमें तीन शेर दिखाई देते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का राज्य चिन्ह अशोक महान द्वारा सारनाथ में स्थापित सिंह स्तंभ से लिया गया है। इस राज्य चिन्ह के मूल स्तंभ में कितने सिंह हैं? देखिए दोस्तों क्या कहा है, भारत का जो राज्य चिन्ह है वह अशोक महान द्वारा सारनाथ में स्थापित सिंह स्तंभ से लिया गया है। तो दोस्तों इस राज्य चिन्ह के मूल स्तंभ में कितने सिंह है? तो बताइए दोस्तों, हमारा ऑप्शन ए है दो, ऑप्शन बी है तीन, ऑप्शन सी है चार और ऑप्शन डी है पाँच। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी जो, जो सारनाथ में जो स्थापित सिंह स्तंभ है उसके मूल स्तंभ में टोटल चार सिंह स्थित है, यानी सिंह दिखाई देते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय संवत के रूप में किस संवत को मान्यता प्राप्त दी गई है? तो बताइए दोस्तों। दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी काफी बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। तो यहाँ हमारा ऑप्शन ए है विक्रमी संवत, ऑप्शन बी है शक संवत, ऑप्शन सी है कुल्लम संवत और ऑप्शन डी है ग्रेगोरियन संवत। तो बताइए दोस्तों, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा जो ऑप्शन नंबर बी, यानी शक संवत को राष्ट्रीय संवत के रूप में, में मान्यता प्राप्त दी गई है। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का प्रथम मास कब से शुरू होता है? दोस्तों जब जब शक संवत है तो उस पर आधारित जो हमारा राष्ट्रीय पंचांग बनाया गया है उसका प्रथम मास कब से शुरू होता है? हमारा ऑप्शन ए है चैत्र, ऑप्शन बी है बैसाख, ऑप्शन सी है माघ और ऑप्शन डी है कार्तिक। तो बताइए दोस्तों, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी जो राष्ट्रीय पंचांग का प्रथम मास जो होता है वह चैत्र से स्टार्ट होता है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम मास क्या होता है? वहां पे इससे पिछले क्वेश्चन में था प्रथम मास जिसका आंसर था चैत्र, लेकिन यहाँ पे पूछा है कि अंतिम मास, अंतिम महीना क्या होता है। हमारा ऑप्शन ए है चैत्र, ऑप्शन बी है माघ, ऑप्शन सी है पूस और ऑप्शन डी है फाल्गुन। तो बताइए दोस्तों, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी जो फाल्गुन है वह शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम मास होता है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? तो बताइए दोस्तों, जो भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? हमारा ऑप्शन ए है चीता, ऑप्शन बी है तेंदुआ, ऑप्शन सी है बाघ और ऑप्शन डी है सिंह। तो बताइए दोस्तों, तो दोस्तों देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी जो बाघ है वह भारत का राष्ट्रीय पशु है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बाघ से पहले भारत का राष्ट्रीय पशु क्या था? तो बताइए दोस्तों, अभी तो वर्तमान समय में भारत का राष्ट्रीय पशु तो बाघ है, लेकिन उससे पहले क्या था? हमारा ऑप्शन ए है हिरन, ऑप्शन बी है नीलगाय, ऑप्शन सी है सिंह और ऑप्शन डी है गेंडा। तो बताइए दोस्तों, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी जो बाघ से पहले वह शेर हमारे देश का राष्ट्रीय पशु था। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तो बताइए दोस्तों, भारत का जो राष्ट्रीय पक्षी क्या है? हमारा ऑप्शन ए है मयूर, ऑप्शन बी है तोता, ऑप्शन सी है बाज और ऑप्शन डी है कबूतर। तो बताइए दोस्तों, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए मयूर, यानी मोर जो है हमारा भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। तो चलिए दोस्तों आज का हम लोग अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस जिले में राष्ट्रीय पक्षी बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं? यानी जो हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर है वह मध्य प्रदेश के किस जिले में सबसे ज़्यादा मात्रा में मिलता है? हमारा ऑप्शन ए है मुरैना, ऑप्शन बी है भिंड, ऑप्शन सी है रीवा और ऑप्शन डी है सतना। तो बताइए दोस्तों किस जगह पे सबसे अधिक मोर मिलते हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी जो मुरैना जिला है वह मध्य प्रदेश का, वहाँ पे सबसे अधिक हमारा राष्ट्रीय पशु मिलता है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको से अगले वीडियो में। दोस्तों यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तब तक के लिए चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।